भारतीय Deaf Cricket संघ आईडीसीए ने Deaf अंतर्राष्ट्रीय Cricket परिषद में भाग लिया था। T twenty Champions Trophy 2022 1 अक्टूबर से 9 अक्टूबर 2022 के बीच खेली गई। ये मैच UAE में हुए थे। इस आयोजन में भारत, Australia, दक्षिण अफ्रीका और Bangladesh की Deaf Cricket Team ने भाग लिया। फाइनल भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला गया। Deaf और सुनने वाले दोनों ही टी ट्वेंटी मैच का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। भारत ने 20 ओवर में सिर्फ चार विकेट के नुकसान पर 140 रन बनाए। 141 रनों के लक्ष्य का पीछा करने में उत्तरी दक्षिण अफ्रीका 101 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। दक्षिण अफ्रीका को जीतने के लिए और उनतालीस रनों की जरूरत थी, लेकिन वे मैच हार गए। भारतीय टीम अपनी जीत से बहुत खुश थी। मुझे बहुत खुशी है कि भारत ने Australia, Bangladesh और दक्षिण अफ्रीका को हराया। इस बीच कप्तान वीरेंद्र सिंह की शानदार पारी ने भारत को रिकॉर्ड जीत दिला दी। मेरे जैसे साथी Deaf को मैच जीते देख गर्व हो रहा है। आईडीसीए की CEO Roma Balwani ने कहा, मैं भारत की जीत से खुश हूँ। कोरोना महामारी के दो साल बाद ये उनका पहला अंतर्राष्ट्रीय tournament था। उन्हें मैच जीतने हुए देख बहुत खुशी हुई। बलवानी ने कोच एमपी सिंह और देवदत्त द्वारा किए गए उत्कृष्ट कार्यों की भी सराहना की। उन्होंने कहा, लीग स्टेज के सभी मैच और सेमीफाइनल में जीतने की क्षमता और आज विजेता बनकर उभरने की काबिलियत काबिल तारीफ है। इस बीच आईडीसीए के अध्यक्ष सुमित जैन ने कहा, हम tournament को कुशलतापूर्वक करने के लिए DICC के अध्यक्ष स्टीफन पिचकोव्स्की को धन्यवाद देते हैं। सभी कार्यक्रम सुचारू रूप से आयोजित किए गए थे। उनके प्रयासों के लिए पूरी तरह से संतुष्ट और आभारी हूँ। हैरानी की बात है कि Deaf Cricket tournament पर कई सुनने वाले व्यक्तियों ने कमेंट्स किए हैं। युवराज सिंह ने tournament की शुरुआत से पहले भारतीय टीम को शुभकामनाएं दी थी।
भारत के मैच जीतने के बाद युवराज ने एक बार फिर ट्वीट कर भारत को गौरवान्वित करने के लिए बधाई दी। प्रसिद्ध व्यक्तित्व को जीत की सराहना करते हुए देखकर खुशी हो रही है। आपने शिखर धवन का एक वीडियो देखा होगा जहां उन्होंने साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया था। उन्होंने कहा, लोगों को प्रतिदिन सांकेतिक भाषा में पांच शब्द सीखने चाहिए। Deaf समुदाय के साथ संवाद करने में ये फायदेमंद होगा। एक दिन में पांच शब्द सीखकर आप Deaf से आसानी से संवाद कर सकते हैं। ISH शिक्षा पहले से ही हर रोज शब्दों के लिए संकेत जारी करती है। तो वीडियो को शेयर करें और Deaf के साथ संवाद करना सीखें।